हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। और बस आज आप मुझे देखकर समझ ही गए होंगे कि आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ करवा चौथ का मेकअप लुक। तो बस यहाँ पर मैंने रेड रंग की साड़ी पहन रखी है, साथ में ही जो है कुछ ज्वेलरी वगैरह पहन रखी है। और मेरे पास ना ये काफ़ी कमेंट्स आ रहा था कि जो है ना मैं साड़ी पहनने वाला वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो बस किस प्रकार से जो है मैं अपनी हैवी साड़ी को पहनती हूँ, तो बस वही लुक आप लोगों के साथ शेयर किया है। और साथ में ही हैवी साड़ी जितनी देखने में अच्छी लगती है, सच बताऊं पहनने में उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और मैं आप लोगों को बता दूं, मैंने साड़ी पहनना कभी नहीं सीखा था, क्योंकि मुझसे घर में जो है कोई भी बड़ा नहीं था, ना ही मेरी फ्रेंड्स वगैरह थी जो भी थी। तो मैंने जो है खुद से ही साड़ी पहनना सीखा था। बस मेरी मम्मी जो है घर में साड़ी पहनती तो उन्हें मैं देखती रहती थी। तो शादी के बाद ना साड़ी पहनने में मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी। स्टार्टिंग में मुझे साड़ी पहनने में, मैं आप लोगों को बता दूं, एक घंटा लग जाता था। फिर धीरे करके जो है मैंने साड़ी पहनना सीख लिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ना, काफ़ी सिंपल तरीके से मैंने मेकअप किया है। तो घर में कुछ ही जितने भी प्रोडक्ट रहते हैं तो बस मैं उन्हीं को यूज़ करके रेडी हो जाती हूँ। और आप लोगों को पता ही है मैं ज़्यादा मेकअप नहीं करती हूँ। कोशिश की है कि अपना एक छोटा सा लुक दिखाने की आप लोगों को पसंद आए, क्योंकि मैंने कुछ ही प्रोडक्ट से जो है अपना मेकअप किया है। और साथ में ही बस ये रेड कलर की बैंगल्स पहनी हुई है, कलर की साड़ी संग कितनी अच्छी मैच हो रही है। सो, बस आप लोग मुझे बताइएगा आप लोगों को मेरा ये लुक कैसा लगा। और बच्चों के साथ त्योहार पर तैयार होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, जिनके भी छोटे बेबी होंगे उन्हें पता ही होगा कि कितनी ज़्यादा दिक्कत होती है बच्चों के साथ त्योहार के काम करने में, साथ में ही तैयार होने में। तो बस मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही है। तो बस जैसे भी मैं सिंपल तरीके से तैयार हो जाती हूँ, तो बस काफ़ी सिंपल तरीके से जो है मैंने अपना मेकअप किया है। सो वो आप लोगों के लिए शेयर करूँगी। और साथ में ही बस मैंने कैसे साड़ी पहनी है।
और यहाँ पर जो है मैंने पेटीकोट पहन लिया है, साथ में ही एक बार जो है राउंड लगाकर साड़ी को हम टक कर लेंगे। और टक करने के बाद बस यहाँ पर सबसे पहले मैं साड़ी में लगाती हूँ पल्ला, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम साड़ी का पल्ला ही सेट करने में होती है। और आप देख सकते हैं मैंने जो है अंदर से ये प्लेट्स बनाना शुरू किया है। तो बस यहाँ पर आपको जितनी चौड़ी पल्ले की प्लेट चाहिए आप उसके हिसाब से जो है अपना पल्ला सेट कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने पल्ले की सारी प्लेट्स बना ली हैं। और इसके बाद बस यहाँ पर जो है फिर से एक बार हम सारी प्लेट्स को सेट करेंगे ताकि जो है हम इसे अच्छे से पिनअप कर पाएँ। तो यहाँ पर जितनी भी लेंथ आपको पल्ले की चाहिए तो आप उतनी लेंथ रख सकते हैं। और मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। तो इस साड़ी का बॉर्डर काफ़ी चौड़ा है, तो इसीलिए जो है मुझे इसकी प्लेट्स थोड़ी सी चौड़ी बनानी पड़ रही हैं। सो बस यहाँ पर अब जो है मैंने इसे पिनअप कर लिया है और इसे ना मैंने एक मोटी पिन से पिनअप किया है। इसके बाद अब बनाऊंगी मैं साड़ी की प्लेट्स। तो मैंने जो है थोड़ा सा कोना छोड़ दिया है, इसके आगे से जो है मैं प्लेट्स बनाना शुरू करूँगी।
तो ये प्लेट्स तो हम जो है अपनी दादी मम्मी को भी बनाते हुए देखते आ रहे हैं तो सभी लोग आसानी से बना लेंगे। तो बस यहाँ पर जो है ना सारी प्लेट्स को मैं ऐसे ही बना लूँगी और साड़ी काफ़ी ज़्यादा चिकनी है, इसीलिए जो है थोड़ी सी फिसल रही है। और प्लेट्स बनाने के बाद फिर से जो है एक बार सारी प्लेट्स को हम अच्छे से सेट करेंगे ताकि कोई भी प्लेट ऊपर नीचे ना हो और हमारे जो सामने की प्लेट्स हैं वो काफ़ी अच्छे से आएँ। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारी प्लेट्स को, सारी प्लेट्स को अच्छे से सेट कर लिया है। इसके बाद हम जो है बेली के सामने ही इस, इन प्लेट्स को टक करेंगे। आप चाहें तो इन्हें जो है बेली से नीचे भी पहन सकते हैं साड़ी पर, मैं हमेशा जो है बेली के ऊपर ही पहनती हूँ। और इसके बाद ये साइड की थोड़ी सी साड़ी है तो इसे भी मैंने टक कर लिया है। और इसके बाद बस यहाँ पर जो प्लेट्स में आप देख सकते हैं मैं लगाऊंगी एक सेफ्टी पिन। तो इससे जो है ना साड़ी की प्लेट्स नहीं खुलती हैं, चाहे आप इसे डेली वेयर में भी लगाएंगे तो जो है साड़ी जैसी की तैसी ही रहती है। तो मैं हमेशा जो है ये साड़ी की पिन का यूज़ करती हूँ। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने साड़ी पहन ली है और काफ़ी अच्छे से जो आप देख सकते हैं मैंने इसका पल्ला भी सेट किया है। और इसके बाद चलिए अब करते हैं मेकअप। तो यहाँ पर मैंने लिया है लैक्मे पाउडर, साथ में ही लैक्टोकैलामाइन और ये है बीबी की क्रीम और ये दो लिपस्टिक है मेरी, साथ में ही एक काजल लिया है। तो बस इन्हीं चीज़ों से मैं अपना मेकअप करूँगी। और यहाँ पर बस मैं थोड़ी बीबी क्रीम लूँगी, साथ में ही लैक्टोकैलामाइन लूँगी। तो इन दोनों को जो है ना काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि जो है ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसके बाद बस अपने फेस पर जो है मैं अप्लाई करूँगी। तो इस प्रकार से टैप कर कर के मैं पूरे फेस पर ये लगा लूँगी। तो बस ये काफ़ी ज़्यादा इजी है और इसको थोड़ा सा मैं अपने गले पर भी लगा लिया है। और बस हल्के हाथों से जो है मैं इसे पूरे फेस पर मल लूँगी। तो मैंने जो है वीडियो को फास्ट कर रखा है, इसलिए आपको काफ़ी जल्दी जल्दी दिख रहा होगा। और यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे से जो है मैंने ये क्रीम लगा ली है। इसके बाद यहाँ पर बस मैं लगाऊंगी ये लैक्मे का पाउडर और इसे जो है मैं हल्के हाथों से पूरे फेस पर अच्छे से लगा लूँगी। और साथ में ही मैं आप लोग को बता दूं मुझे मेकअप करना नहीं आता है, बस मैंने एक छोटी सी कोशिश की है कि आप लोगों के साथ शेयर करने की कि मैं कैसे जो है अपना डेली मेकअप करती हूँ। तो बस यहाँ पर जो है मैंने पूरे फेस पर पाउडर लगा लिया है, साथ में ही नेक पर भी लगा लूँगी। और इसके बाद यहाँ पर ली है ये लिपस्टिक। तो बस ये है गाजर कलर की लिपस्टिक। तो मैं लिपस्टिक जो है मिक्स करके लगाऊंगी तो काफ़ी अच्छा कलर आएगा। और ये मैंने रेड लिया है, तो बस दोनों को मैंने मिक्स कर लिया है। और आप देख सकते हैं ना ये साड़ी की मैच का कलर बन गया है।
और इसके बाद बस यहाँ पर लगाऊँगी मैं काजल और ये मेरा मेकअप कंप्लीट हो गया है। और इसके बाद चलिए अब हम करते हैं चोटी। तो मुझे हेयर स्टाइल बनाना नहीं आता है और बच्चों के साथ तो मेरा ये नहीं हो पाता है, तो बस मैं हमेशा सिंपल सी ही चोटी करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है आधे बाल ले लिए हैं और उनको मैं करूँगी क्लच। तो यहाँ पर मैं बस मेकअप कर रही थी और मेरे बच्चे जो है ना <laughs> मेरा क्लचर ही ले गए, तो बस ये मैंने सिंपल सा क्लचर लगा लिया है। और आधे बाल क्लच करने पर भी देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, पर यहाँ पर बस मैं हल्की सी जो है चोटी कर लूँगी। और अगर हम ऐसी चोटी करते हैं इसके बाद यहाँ पर मैं इसमें गजरा लगाऊंगी तो सच में ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और साथ में ही पूजा करते समय जो है हमें सर पे पल्ला रखना ही पड़ता है, तो इसीलिए जो है मैं चोटी कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर ये चोटी कर ली है और नीचे लगा लूँगी रबर बैंड। और इसके बाद बस यहाँ पर मैंने हल्के से ये अपने बाल निकाल दिए हैं, तो फेस पर मुझे अच्छे लग रहे थे। और यहाँ पर मेकअप करने के बाद बस लगाऊंगी सिंदूर, तो इसके बिना तो जो है मेकअप ही अधूरा है। तो यहाँ पर मैंने सिंदूर लगा लिया है और मुझे थोड़ा सा मोटा सिंदूर अच्छा लगता है। और इसके बाद यहाँ पर बस ये कुछ ज्वेलरी है वो पहनूंगी, क्योंकि साड़ी मेरी हैवी है तो इसीलिए इस पर जो है मैंने ज़्यादा ज्वेलरी नहीं पहनी है। ये मैंने कान के पहने हैं, छोटा सा नेकलेस। सो बस यहाँ पर मैं हो चुकी हूँ रेडी। सो आप लोग मुझे ज़रूर बताएगा मैं कैसी लग रही हूँ। और मैंने एक छोटी सी कोशिश की है, आप लोगों को पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।
आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए ना, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जो भी मेरे चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर से मिलती हूँ एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।